एड़ों की कमी नहीं आएगी और मैं इस पे भी मुझे दुख भी हो रहा है और अफसोस भी हो रहा है उसी पे बर्वत को निकाल दिया जा रहा है कि उने साओधी अरब के तिंगे ये कुछ इर्फाज सही नहीं है अलग ये नूरा कुष्टी है इम्रान के ही कहने पे तब कुछ हो रहा है ताके मैं महसुस कराऊं कि मैं साओधी अरब के खलाब नहीं हूँ और जो भी खलाब बोलेगा तो उसको पार्टी से निकाला जाएगा ये तब तक होगा जब साओधी अरब इनको सपोर्ट करेगा नहीं करेगा तो फिर वोई वोई वाली हेलों की स्ट्राइप तो ये अफजल वर्वट और इम्रान खान की नूरा कुष्टी है इम्रान खान के कहने पर ये बोला जा रहा है और थोड़े अर्शे के लिए मरवक इमने शिप से भी रिद्राइन देगा लेकिन फिर तुपरा इलेक्ट भी होका और वो ही इम्रान खान के साथ काम करेगा तो इसमें ये तू दुरूर ये के इसमें मांगाई में कमी आई है अच्छी स्प्रिय अगरवाद की जाए लेकिन अच्छी में ये उकुमत में तो समझना चाहता हूं और समझ रहा हूं कि सेल्री में अदाफा में करेगी सेली गवर्रमेंट भी करेगी बूर कवर्दन से जाहिए नहीं नहीं दी जा रहे है गरीब अबान को मजलूंग मस्कीर अबान को शायद इस बजेट में सहुलत में दी जाए और उसमें गरीब अबावाद के पाई लिए इस्टेट की वफाटी अब्दनी के लिए बने हूए चाहँ है भी तो कमी आफ्कारवई नहीं हुई नहीं हुई रहा है या मुझे मु कायन करके दिखाएंगे और कुछ शायद किया भी है लेकिन करना चाहिए इस वक्त जब रेंजर्स भी है इंटेलिजन्स इदारे भी है पुलीस भी है और को इंट्रफेरंस भी नहीं कर रहा है वोई अपने बज़े सब्सकार कोई इस पी भी नहीं लगा रहा है इसमें तो दिखेंके के अफाकी वकुमत को कभी भी पांच साल पूरा होका पाकिस्तां बने इसे ही अफ्टार ऑफाकी वक्रम उप्माच मिस्टर प्राइम स्टर कोई भी ऐसा नहीं है जिसने 5 साल को यह पांच साल करते रहते इस था की फासिबिलिटिटी है इसलाट बाश्रीक यह कि इसे जहां पर फिए होती है इस मैने जाए को इस वी पासिबिलिटी यह बखाग आप पार्टी को इस पार्टी को दीजा है स्टाइब सबसे बहुत स्यासी वस्ताइब बात की बात है इम्रान खान है इम्रान कान सोच रहा है कि मैं ध्यमकियों से फ्रेट से शाहिद कंडॉल तुर्सकों उदर से भी धंकी बर्दाश्ट नहीं की जा रहे हैं वह भी तो किसे ओधियत वाले मालक हैं तो दोनों का ठक्र मुटना तना रहा है